नमस्कार दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल आयरविज्यान समधान में आपका स्वागत है दोस्तों अगर आप रोज प्यास खाते हैं तो ये वीडियो सच मुछ आपके लिए ही है क्योंकि आप नहीं जानते कि आप रोजाना प्यास खाने से कितनी बिमारियों से बच रहे हैं दरसल प्यास हमारे शरीर के लिए बेहत फाइदेमन तत्वों को अपने में समेटे हुए होता है दोस्तों प्यास तो गुनों की खान है प्याज के रस को सरसू के तेल में मिलाकर जोडों पर मालिश करने से जोडों के दर्द में आराम मिलता है माना जाता है कि अगर इस नुस्के को दो महीने तक लगातार अजमाया जाए तो बहुती फाइदा होता है प्याज के रस और नमक का मिश्रंड, मसूडों के सूजन और दाथ के दर्द को कम करता है प्याज के बीजों को सिरके में पीस कर दाथ खाज खुजली मिट जाते हैं आईए अब विस्तार से देख लेते हैं प्याज के फाइदों के बारे में कब्स को दूर करता है प्याज में मौझूद रेशे पेट के लिए काफी फाइदेमन है यदि आपको कब्स की शिकायत है तो कच्चा प्याज रोज खाना शुरू कर दीजिए आपकी कब्स चुमंतर हो जाएगी डाइबेटीज को करता है कंट्रोल रोजाना प्याज खाने से इंसुलिन पैदा होता है यदि आप डाइबेटीज के मरीज हैं तो इसे खाने के साथ रोज सलात के रूप में खाएं आपकी डाइबेटीज कंट्रोल हो जाएगी दिल से संबदित बिमारियों को खत्म करता है कच्चा प्याज बलड प्रेशर को कंट्रोल करता है इसमें मिथाईल, सलफाइड और अमीनो एसिड होता है इसलिए यह कॉलेस्ट्रोल को भी काबू करता है और दिल की बिमारियों से बचाता है और हमारे दिल को रखता है सुरक्षित अनीमिया को ठीक करता है प्याज दोस्तों अनीमिया की समस्या होने पर शरीर कमजोर होने लगता है इस समस्या को दूर करने के लिए रोजाना प्याज खाए इससे शरीर में खून की कमी नहीं होती तता शरीर स्वस्त रहता है खून बहने की समस्या को खत्म करता है प्याच, नाक से खून बहरा हो तो कच्छा प्याज काट कर सूंग लीजिए, इसके अलावा यदि पाइल्स की समस्या है तो सफेद प्याज खाना शुरू कर दीजिए, आपको इन समस्याओं से निजात मिल जाएगी, गले की खराश को म बाण है, बाल गिनने की समस्या से निजात पानी के लिए प्याज बहुत ही असरकारी है, बालों पर प्याज के रस के मालिश करने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं, इसके अलावा प्याज का लेप लगाने पर कम उम्र में सफेद हुए बाल फिर से काले होने शुरू हो जा प्याज में चीनी मिलाकर खाली पेट लेने से पत्थरी मुत्र के साथ बाहर निकल जाती है इसका सेवन एक दिन में एक ही बार करें दोस्तों आपने देखा कि प्याज कितना गुणकारी है हलाकि ये खाने के बाद मुँ में बद्भू जरूर करता है लेकिन इसका भी उपाय है आप एक इलाइची खाले या फिर आप सौफ का सेवन कर ले थोड़ा सा गुड़ भी यदि आप अपने मुँ में डाल लेंगे तो आपकी बद्भू की प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी सेथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंश सकें धन्यवा दोस्तों